हलो फ्रेंड्स मैं एकता आपका अपने चैनल पर स्वागत करती हूँ आज मैं स्वीट पोटेटो कैसे कूकर में रोस्ट किया जाए उसकी रेसिपी लेकिया हूँ तो कूकर में आप अकसर स्वीट पोटेटो को बॉयल करते हूँ लेकिन आज में बहुत ही ईस बीना एक बूत पानी के कूकर में स्वीट पोटेटो कैसे रोस्ट करेंगे उसका तरीका चलिए सीखते हैं तो यहाँ पर देखी एक मैने स्वीट पुटेटो को बहुत ही अच्छे से बहुत ही चीज़गरी चाहें तो आगे के प्रोसिस में चलेंगे । मैंने कॉकर ने में चाहें लुट से भाई चुछाएंगे आगे прीमुट कमद और कुकर आपका एक भी बुन्स में पानी नहीं होना चाहिए इस कुकर में हम सबसे पहले घी डालेंगे तो उससे पहले भी मैंने बैगन का भरता बनाना बताया था चोखा जो आप कहते हैं तो उसको भी देखिए मैं कोई भी चीज बनाती हूं तो इस तरह से घी या तेल मे ही आप सेकेंगे तो बहुत ही टेस्टिक अच्छे से रोज्ट हो जाता है जैसे आप गीठी पे सेखते हैं तो देखिए मैंने इसमें घी डाल दिया है यह ब्रत वाला है तो इसमें मैंने देशी घी डाल दिया है और आप एक एक करके आपको ऐसे स्वीट पोटेटो को है तो जितना भी इसमें स्वीट पोटेटो आ जाए आराम से उतना आप रख लिजे तो बस इसका एक लेयर ही आप सुट पोटेटो पकाएंगे तो यह देखिए मैंने इसको रख लिया है और अब हम इसको डगकन बंद करदेंगे तो डगकन बंद करके मैंने गैस का फ्ले करना है तो हर दो मिनट में आपको ऐसे पकाना है फिर ऐसे हिलाना है तो टोटल आपको 15 तक एकदम लो-सलम में पकाना है तो देखिए मैंने कई बार से दो-दो मिनट ऐसे करके लो-सलम में फिर ऐसे हिला लिया है देखिए Jupiter interference से पक जाएगा दस से पंदर मिन तब आपको नहीं ही लाना इये देखिए का चीटी दे चुका है अपर इस तरह से प्लपर को शेत बती है तो इसमें इसमें देखी मैंने एक भी बूल पानी नहीं डाला था आपको मैं खोल की दिखा रहे हूं कि इसमें गी बूल यह जो है अच्छी से सूक लिया है और यह अ इस से यह पुरा जो है पुर अच्छ से पक चुका है तो अब हम इसको थोड़ा सा ठंडा हो जाएगा एक-एक करके हम इसको निकाल लेंगे थो यह पहुत fitted से देखे। रोस्ट हो चुका है और इसमें थोड़ा साहलकासा नीचे हलकासा लग data तो कोई बात नहीं है अब भी देखिए आपको मैं Department क Alger को सद्खें कि बहुत ज़्यादा नहीं लगा है बस हलका साह उसमें यह दाग लगा तो यह बहुत ही अच्छी से डहें रोस्ट हो चुका है और जो आप पानी के साघ nossas candidates थें इसका टेस्ट में बहुत ही अंतर होता है यह बहुत ही मीठी लगते हैं यह इन पर इस तोड़ा सा ज्रोडाय गार तो यह जला नहीं कि श्रोर्ष्ट हो गया है तो देखिए मैं आपको यह से छिल के दिखा रही हूँ कि जैसे आप और सब चीज पकाते हैं तो बस उसी तरह आलो को सेखते हैं इंगिठी में उस तरह से यह पका है बहुत यह अच्छे से यह स्वीट पोटेटो जो है कूकर में रोश्ट हो जाते हैं तो आप भी इस तरह स गी डाल दीजे और उपर से आपको गीला टावल लेके डाल दीजे उसमें पानी मढ़ डालिए तो उससे भी बहुत यह अच्छे से यह स्वीट पोटेटो पक जाते हैं तो देखिए यह जो इसमें जो मैंने घी डाला था तो पूरा घी जो है इस स्वीट पोटेटो पर च रोष्ट हो चुके हैं और आप इसका देखिए मैं आपको सारे ठोड़ा सा भी कहीं कभी है सब चीज में एकदम जैसा भी यह सिखा हुआ है वैसा मैं पूरा आपको दिखा रहे हूं यह देखिए इस तरह से सिके हैं यह जो कूकर में पानी से पकते हैं और इस तरह से तो मैंने आपको बहुत ही इजी तरीका बताया है कूकर में आप स्वीट पूटेटो को रोष्ट करने का तरीका तो न दहींыт Ah आपको यह कट करके दिखा रही हूं कि बहुत ही परफेक्ट यह जो है अच्छे से सीके हुए हैं यह देखिए बहुत ही अच्छे सीके हैं बहुत ही स्वाधिश्ट लगते हैं तो आप चाहें तो इस तरह से भी खा सकते हैं नहीं तो आप इसको छोटे-चोटे टुकडों मे खा सकते हैं बहुत ही टेस्टी चार्ट होता है तो आई होप कि आपको कूकर में स्वीट कोटेटो रोस्ट करने का तरीका जरूर पसंद आये होगा थैंक यू फ्रेंड